Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपनी micro economics का एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है price determination and simple application. So basically ये चैप्टर प्राइस डिटर्मिनेशन के ऊपर है, यानी कि प्राइस को कैसे डिसाइड किया जाता है कि इकोनॉमी में। सो, आपको पता है कि आपके आसपास सारी की सारी चीज़ें जो है जो कितने रुपए में मिल रही है, चाहे पेट्रोल का रेट है, चाहे कार का रेट है, साइकिल का रेट है, तो वो कैसे डिसाइड होता है वो आज हम इस चैप्टर में देखेंगे। तो जो इस चैप्टर में गाइस सबसे पहला टॉपिक है वो है maket equilibrium. सो स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और आप अपने डाउट जो भी सब्जेक्ट से रिलेटेड है, Accounts, बिजनेस, इको से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, आईडी है Tabitamassey, या फिर आप youtube पर कमेंट कर सकते हो। अब हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं जिसमें सबसे पहला टॉपिक है maket equilibrium. ठीक है, थोड़ा सा भारी वर्ड है, maket equilibrium किससे कहते हैं? सो गाइस देखो, इक्विलिब्रियम का मतलब होता है इक्वल होना। तो मार्केट में इक्वालिटी का मतलब क्या है? So market equilibrium is a situation when market demand is equals to market supply. जब हमारे यहाँ पर हमारी मार्केट में डिमांड मार्केट सप्लाई के बराबर हो जाती है तो उसे maket equilibrium कहते हैं। लेकिन मार्केट डिमांड किसे कहते हैं? So market demand all consumers की डिमांड होती है फॉर अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट, यानी कि इस मार्कर को लेकर अगर सारे कंज्यूमर्स की टोटल डिमांड देखें तो वो मार्केट डिमांड है। और वहीं पर अगर हम सप्लाई देखें, जो इसका सप्लायर सप्लाई कर रहा है वो मार्केट सप्लाई है। तो टोटल सप्लाई यानी कि मार्केट सप्लाई जो होती है वो टोटल जो इसके सप्लायर है, फर्म्स है, प्रोड्यूसर्स है, उनकी total supply for a particular product is called a market supply. ठीक है, तो जब ये डिमांड और सप्लाई, यानी कि अगर कंज्यूमर कहता है मुझे 100 यूनिट चाहिए और सप्लाई भी 100 यूनिट की हो रही है, तो ये हमारा maket equilibrium है, यानी कि ना ज़्यादा सप्लाई हो रही ना कम हो रही, ना डिमांड ज़्यादा है ना कम है। इसी को अब हम एक टेबल के थ्रू समझेंगे जिसमें प्राइजेस जो गिवन है 2, 4, 6, 8, 10। ठीक है, बहुत कम से प्राइजेस लिए हैं, आप चाहे तो 10, 20, 30, 40, 50 कुछ भी ले सकते हो। तो अगर जिस हिसाब से प्राइस है तो इसको हम प्रोडक्ट मान लेते हैं पेन, क्योंकि थोड़ा सस्ते मिल जाते हैं हम लोगों को। ठीक है, अब इस केस में डिमांड क्या है, देखो प्राइस जब 2 रुपीज़ था तो डिमांड थी 100 यूनिट की, प्राइस बढ़ गया तो डिमांड हो गई 80 की, प्राइस और बढ़ा तो डिमांड और कम हो गई। तो ये तो आपको पता है कि मार्केट में प्राइस और डिमांड का नेगेटिव रिलेशन होता है, right, because of law of demand. क्या कहता है, जैसे जैसे प्राइसेस बढ़ते हैं डिमांड कम हो जाती है, प्राइस और डिमांड में नेगेटिव रिलेशन होता है। हमें पता है ना, महंगी चीज़ होती ही हम कम खरीदते हैं, सस्ते ही होते हैं हम घर में स्टॉक भर के रख लेते हैं, तो वही डिमांड के साथ रिलेशन है प्राइस का, राइट। लेकिन सप्लाई और प्राइस का पॉजिटिव रिलेशन होता है, बिकॉज सप्लायर को अच्छा मार्जिन मिलता है तो वो ज़्यादा बेचता है, कम मार्जिन मिलता है तो कम बेचता है। प्राइजेस बढ़ रहे हैं तो सप्लाई भी 20 से 40, 60, 80, 100 हो रही है।
राइट। अब हम देखो अगर पहले पे देखें तो प्राइस अगर टू था तो डिमांड हंड्रेड थी, सप्लाई ट्वेंटी थी। ऐसे केस में सप्लाई कम है तो शॉर्टेज हो रही है एटी यूनिट की। वहीं पर प्राइस बढ़ा तो डिमांड कम हो जाएगी, सप्लाई बढ़ जाएगी, तो शॉर्टेज हुई फोर्टी की। लेकिन एक टाइम आया जब प्राइस अगर सिक्स हुआ तो डिमांड हुई सिक्सटी की और सप्लाई भी हुई सिक्सटी, तो यानी कि आपस में ये इक्वल हो गई, डिमांड सप्लाई के बराबर हो गई। तो that situation is called the maket equilibrium. ठीक है, मार्केट अब अपने हिसाब से इक्विलिब्रियम पर है, अब हमें कोई छेड़खानी करने की जरूरत नहीं है। बट अगर ऐसा होता है कि प्राइजेस और महंगे हो जाते हैं तो देखो डिमांड कम होती जाती है और सप्लाई बढ़ जाती है। ठीक है, अब इसे तो गाइस देखो इक्विलिब्रियम कहते हैं। ये इसे इस सिचुएशन को जब हमारी डिमांड ज़्यादा होती है और सप्लाई कम होती है तो इसे हम excess demand कहते हैं। और इसी के जस्ट ये वाली सिचुएशन अगर हम देखें, जब हमारी सप्लाई ज़्यादा है, मार्केट में सरप्लस पड़ा है स्टॉक का, लेकिन डिमांड कम है, सौ माइनस बीस अस्सी, अस्सी माइनस चालीस चालीस, ठीक है, that is the excess supply. तो ये सिचुएशन excess supply कहलाएगी, यानी कि सप्लाई बहुत ज़्यादा हो रखी है बट मार्केट में डिमांड नहीं है। तो अगर आपको ये आता है टॉपिक, वेटेज पर डिपेंड करता है, आपको टेबल बनानी है, उसे एक्सप्लेन करना है, साथ के साथ ग्राफ भी बनाना है। ग्राफ आपको पता है, एक हमारा एक्स एक्सिस होता है तो दूसरा वाई एक्सिस। वाई एक्सिस पर हम प्राइस रखेंगे, यहाँ पे हम क्वांटिटी डिमांडेड एंड सप्लाई रखेंगे, राइट। प्राइजेस हमने टू टू टेन है तो दो चार छः आठ दस, डिमांड और सप्लाई बीस चालीस साठ अस्सी और सौ। अगेन गाइस जो नंबर्स है वो आप अपनी मर्जी से रख सकते हो, कोई कंपल्स-, कंपल्शन नहीं होता कि जो बुक में दे रखे हैं हमें वही रखने हैं। मेन होता है कंसेप्ट समझाना। अब देखो प्राइस अगर टू था तो डिमांड थी हंड्रेड, प्राइस टू है डिमांड हंड्रेड की है, प्राइस फोर है डिमांड एट्टी, सिक्सटी, फोर्टी पर, तो ये डिमांड कब इस तरीके से जाएगा। और अगर हम सप्लाई देखें, सप्लाई कुछ इस तरीके से, तो ये एक दूसरे को आपस में कट करेंगे इस पॉइंट पर, जिसे हम इक्विलिब्रियम पॉइंट कहेंगे। ये थोड़ा टेढ़ा सा बन गया, और ये हमारा डिमांड कर्व कहलाएगा, ये हमारा सप्लाई कर्व कहलाएगा। ठीक है, कर्व बिल्कुल इस तरीके से आपको स्केल लेके बनाना है, ये विदाउट स्केल है। इसे इक्विलिब्रियम पॉइंट कहेंगे, और ये इक्विलिब्रियम प्राइस है, ये इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है जो कि सिक्सटी है। सो, इस तरीके से आपको ग्राफ दिखाना है, बताना है, एक्सप्लेन करना है। ये सिचुएशन जो होगी हमारी, वो हमारी excess supply कहलाएगी, क्योंकि सप्लाई ज़्यादा है और डिमांड कम है। अब देखो ये करेक्ट कैसे होता है, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है सीखना, कि अगर हमारी इकॉनमी में excess supply की सिचुएशन है, यानी कि सप्लाई ज़्यादा हो रखी है, ये वाली सिचुएशन सप्लाई ज़्यादा है डिमांड कम है, तो वो कैसे करेक्ट होती है वो देखो। अभी आप जैसे पेन की दुकान के बाहर खड़े हो, पेन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा है और कंज्यूमर कम है, तो चीज़ें क्या होंगी, सस्ती होने लग जाती है, क्योंकि कंज्यूमर खरीद ही नहीं रहा, बिक ही नहीं रही है, ठीक है। ऐसे केस में प्राइजेस जो हैं वो क्या होते हैं, कम होते जाते हैं। तो यानी कि हमारे सिचुएशन क्या होती जाती है, कम होते जाते हैं प्राइजेस। और जैसे ही प्राइजेस कम होते जाते हैं, लॉ ऑफ डिमांड काम करता है, यानी कि जैसे ही प्राइजेस कम हुए डिमांड हमारी ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है, 20 से 40, 40 से 60, तो हम ऑटोमेटिकली अपने इक्विलिब्रियम पॉइंट पर दोबारा से पहुंच जाते हैं। यानी कि यहाँ पर लॉ ऑफ सप्लाई काम करता है, यहाँ पर लॉ ऑफ डिमांड काम करता है और हम इक्विलिब्रियम पे अगेन आ जाते हैं, ठीक है। अब अगर ये सिचुएशन हो कि excess demand, जो कि यहाँ पर हमें नज़र आ रही है कि डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कम है, डिमांड ज़्यादा है सप्लाई, तो ऐसी सिचुएशन में जब डिमांड बहुत ज़्यादा होती है और आप सोचो कि आप किसी दुकान के बाहर खड़े हो पेन की और वहाँ पर सिर्फ 5 पेन है लेकिन खरीदने वाले 50 लोग हैं, तो वो महंगे दामों पर चीज़ें बेचेगा, राइट। जैसे ही चीज़ें महंगी होगी आधे कंज्यूमर तो घर पहुंच जाएंगे कि भैया इतना महंगा दे रहा है कौन खरीदेगा। तो जैसे चीज़ें महंगी होंगी कंज्यूमर कम होंगे, लॉ ऑफ डिमांड काम करेगा, महंगा होने पर कंज्यूमर कम हो जाते हैं। और उधर लॉ ऑफ सप्लाई भी काम करेगा, जैसे चीज़ें महंगी होंगी सप्लायर और सप्लाई कर देगा, अरे 2 रुपये वाला पेन हमारा 50 रुपये का बिक रहा है और सप्लाई करो, बाहर पीछे से जो स्टॉक भी पड़ा हुआ है ना जो नहीं बिका था वो भी निकाल लाओ, ठीक है। तो ये केस में डिमांड और सप्लाई दोनों का लॉ काम करते हैं, यानी कि law of demand and law of supply, और हम दोबारा से इक्विलिब्रियम पॉइंट अचीव कर लेते हैं। तो चाहे हम excess supply के सिचुएशन में हो या excess demand के सिचुएशन में हो, इक्विलिब्रियम अगेन अपने आप अटेन हो जाता है through the law of supply and law of demand, ठीक है। ये सब चीज़ें गाइस सबसे महत्वपूर्ण और इम्पॉर्टेंट बात आपके आसपास हर जगह पर प्रैक्टिकली हो रही है। आप कोई भी चीज़ को देखो, पेट्रोल के दाम क्यों महंगे होते हैं, अगर वो कम सप्लाई होने लग जाता है चीज़ें महंगी हो जाती हैं। अगर किसी चीज़ टमाटर एक टाइम पर 100 रुपये किलो बिकते हैं तो कई समय आता है वो 10-15 रुपये किलो भी बिकते हैं। तो that is totally depend upon supply और उसकी demand. So I hope guys आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा, दैट इज maket equilibrium. इसमें आपकी थ्योरी के लिए आप ज़रूर एक बार बुक से रीड आउट करना ताकि आपका, अ, कहते हैं ना जो रिटर्न है वो इम्प्रूव हो सके। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप पूछ सकते हो और, अ, इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, आईडी है Tabitamassey. Thank you.